गुल्षन नंदा का जन्म 1929 ब्रिटिश इंडिया के दौर में गुज्रावाला में हुआ था 16 नवंबर 1985 को उनका निधन हुआ नंदा जी उस युग के लेखक थे जब साहित्य केवल विशिष्ट वर्ग के लिए लिखा जा रहा था रोजी रोटी के संघर्षों में व्यस्त आम मध्य वर्ग के लिए साहित्य उपलब्ध नहीं था भारतिय या तो पौरानिक साहित्य तथा कुछ इक्का दुक्का पढ़े लिखे परिवारों में प्रेमचंद की कहानियों के संग्रह पढ़ते थे वर्ना साहित्य का जुराव किस्सा गोई से होता था मनोरंजन एवं जानकारी के प्रवाह के लिए घरों में लाइसेंस शुदा रेडियो के अलावा मनोरंजन के साधन काम ही हुआ करते थे परंतु उनकी भी अपनी सीमाएं थी उन दिनों इंटरनेट जैसी परिकल्पना हमने कभी नहीं की थी गुलशन नंदा ने पहला उपन्यास तब लिखा गया जब उनकी छुपी हुई प्रतिभा को पहचाना और उन्हें उपन्यास लिखने के लिए प्रोथसाहित किया शुरुआत में उनके उपन्यास को केवल सौ दो सो रुपए में छापे गए किन्तु जैसे जैसे उनकी कहानियों ने लोक प्रियता हासिल की उन्हें अपने कृतियों के लिए मुह मांगी कीमतें मिलने लगी सिचाठ और सत्तर के दशक में उनकी कहानिया जो आमजन की जिन्दगी से जुड़ी थी जिन पर आधारित फिल्में बनने लगी इन में फूलों की सेज, काजल, सावन की घटा, पत्थर के सनम, नील कमल तथा कटी पतंग आदी प्रमुक है उनकी कहानी पर बनी सभी फिल्में बॉक्स ऑंफिस पर हिट थी गुल्शन नंदा के उपन्यासों एवं फिल्मों में भाषा की सरलता और जीवन की वास्तविक्ता ने मध्यवर्ग के औसत पाठकों एवं दर्शकों को तुरंत अपनी और आकरशित किया गुल्शन नंदा की पुस्तकें आम तोर पर हर जगह सहजता से उपलब्ध थी महलों में उपन्यास दैनिक किराये पर 24 घंटे के लिए मिला करती थी आपको याद ही होगा रेलवे स्टेशनों पर ए एच भीलर स्टाल्स पर पाठकों को उनकी किताबें आसानी से मिल जाती थी जो केवल 4 से 5 घंटे में पढ़ी जा सकती थी इस तरह यात्रा के दोरान लोग रोमेंटिक कथाओं में खो जाते थे यहां ये बताना आवश्यक है कि उनके उपन्यास विश्वनात द्वारा संपादित भारतियता विरोधी पत्रिकाओं सरिता, मुक्ता, कैरेवान सीधे तोर पर टक कर देते थे इनके अलावा धर्म युग, सापताहिक हिंदुस्तान, कादंबिनी जैसी पत्रिकाओं भी प्रभावित हो रही थी भारत में आजादी के बाद से ही साहित्य जगत पर गिरोह बंदी शुरू हो गई थी यह गिरोह आयातित विचारधारा का समर्थन करता रहा है और भारतिय सांस्कृतिक निरंतरता को समाप्त करना इसका प्रमुख लक्ष है एजेंडे विशेश के समर्थक पुरसकार जीवी साहित्यकार खेमेन ने स्वयंभू तोर पर आचार्य चतुरसेन शास्त्री गुरुदत्ट और गुलशन नंदा जैसे कई लोगों को साहित्यकार मानने से इंकार्सा कर दिया गया भले ही गुलशन नंदा को साहित्य की मुख्यधारा ने अस्विकार किया लेकिन उनका प्रभाव आज भी जीवित है प्रेम और रोमांस को एक नए आयाम में प्रस्तुत करने के कारण उन्होंने पाठकों के दिलों में एक खास स्थान बनाया शायद अवार्ड या मान्यता का अभाव अब उनके लिए कोई माइने नहीं रखता था लेकिन उन्होंने जो लिखा वह पाठकों के मन में हमेशा जीवित रहेगा फिल्म कटी पतंग दर्शकों विशेश रूप से महिला दर्शकों को आकरशित कर रही थी ऐसा नहीं है कि पुरुष दर्शक भी फिल्म देखकर अपने आंसू न रोक पाते थे सत्तर और असी के दर्शक में उपन्यास पढ़ाना इसलिए अगोशित रूप से प्रतिबंध था क्योंकि उसे द्वार में उपन्यास केवल रोमांस, प्रेम, शड्यंत्र, जासूसी जैसे कथानकों पर रचे जाते थे आचारे चतुरसेन शास्त्री एवं गुरुदत्त ही ऐसी रचनाकार थे जिनके उपन्यासों को संभरांत वर्ग में लोक प्रियता हासिल थी परंतु औसत मध्यमवर्ग के परिवारों में सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाले उपन्यासकार के रूप में गुल्षन नंदा ही माने जाते थे किशोर उम्र के लड़के लड़कियां अपनी पाठ्थे पुस्तकों के भीतर छुपा कर इन उपन्यासों का आनंद लेते थे किशोर आवस्था की एक घटना मुझे अच्छी तरह याद है जब हमारा परिवार एक परिचित परिवार में गया तब मेरी हम उम्र किशोर लड़की ने मुझे गुलशन नंदा के उपन्यास पढ़ने की सलाह दी उसका कहना था कि उनके उपन्यासों में मनोरंजन के साथ साथ मानवीय संवेदनाएं भी हुआ करती हैं मैं चाह कर भी गुलशन नंदा के उपन्यास पढ़ने सका क्योंकि हमारे घर में इस बात का विशेश ध्यान रखा जाता था कि हम किस तरह के साहित्य का अध्ययन कर रहे हैं कॉलेज में पहुँचकर ही हम गुल्शननन्दा के उपन्यासों को पढ़ सके हमने पाया कि गुल्षन नंदा की हर कहानी मध्यवर्ग को कनेक्ट करती है। उपरी तोर पर तो कथानक रोमांस और प्रेम से परिपूर्ण नजर आता है। परंतु गुल्षन नंदा महिलाओं की समस्याओं को खुल कर व्यक्त करते नजर आते हैं। बावजूद इसके उनको क्रिटिक्स ने स्वीकार नहीं क्योंकि उन्हें दोयम दर्जे का लेखक साबित करने से स्वगोशित साहित्य आलोचक पसंद नहीं करते थे। क्योंकि साहित्य गिरोह का अपना एजेंडा था और इस पर भी काम कर रहे थे। मित्रों आपको मेरी बातें कैसी लगी कृपया बताएं आप इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर अवश्य कीजिए